दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। haryana vidhansabha के चुनाव की मतगणना का कार्य चल रहा है। जिस समय मैं वीडियो बना रहा हूं 12 बज चुके हैं और 12 बजे तक आप माने तो हरियाणा के अंदर लगभग आधी के आसपास मतों की गिनती हो चुकी है। लगभग अमूमन सभी विधानसभा सीटों पर, हर एक विधानसभा सीट पर लगभग 18 और 19 राउंड के बीच में गिनती होनी है। 10 राउंड के आसपास गिनती हो चुकी है। जो रुझान अभी तक आ रहे हैं ये बता रहे हैं कि हरियाणा के अंदर भारतीय जनता पार्टी हैट्रिक बना रही है। यानी कि तमाम रुझान, तमाम एग्जिट पोल, तमाम सर्वे सब एक बार फिर औंधे मुंह। अगर ये एग्जैक्ट हो रहा है तो जो फिगर अभी आ रहा है, चाहे वो टीवी स्क्रीन पर आप देख रहे हो रेंग रहा है, और चाहे आप चुनाव आयोग की वेबसाइट को देख रहे हो। खैर चुनाव आयोग की वेबसाइट तो गजब है, कमाल है। और जैसे अभी तक उन्होंने डाटा नहीं दिया कि हरियाणा के अंदर पोलिंग कितनी हुई थी, तो सीटें कब बताएंगे कुछ पता नहीं, लेकिन टीवी स्क्रीन पर जो आप देख रहे हैं इसके लिहाज से माने तो हरियाणा के अंदर भारतीय जनता पार्टी की हैट्रिक और हरियाणा के अंदर कांग्रेस को तीसरी बार फिर झटका। सबसे बड़ा झटका हरियाणा के अंदर जननायक जनता पार्टी जो किंग मेकर थी, दुष्यंत चौटाला जिसके नेता हैं, बड़े नेता हरियाणा के फॉर्मर डिप्टी सीएम, छठे स्थान पर उचाना के अंदर छठवें स्थान पर। जो अभी तक ट्रेंड नज़र आ रहा है चुनाव परिणाम का, चाहे वो हरियाणा का देखें या फिर आपके लिए एक बार ज़रूर जोड़ूंगा जम्मू कश्मीर को भी। जम्मू कश्मीर के अंदर पीडीपी ने भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर सरकार बनाई थी और पीडीपी का ट्रेंड वहां आ गया कि वो लगभग 3 या 4 सीट पर जाकर के रुक रही है, सिर्फ मैक्सिमम 3 या 4 दिख रहा है। हालांकि अभी तक तो 2 3 2 3 चल रहा था, पहले 7 थी। और अगर हरियाणा की बात करें तो हरियाणा के अंदर जननायक जनता पार्टी ने सरकार बनाई थी मिलकर भारतीय जनता पार्टी के साथ, तो जननायक जनता पार्टी की शायद पूरे हरियाणा में किसी भी विधानसभा सीट पर जमानत तक नहीं बच रही। यानी कि भारतीय जनता पार्टी को लोग भले ही चुन रहे हैं, लेकिन जिन्होंने उनका साथ दिया था उनको प्रदेश की जनता, चाहे वो जम्मू कश्मीर में है और चाहे वो हरियाणा में है, वो बिल्कुल पीछे धकेल रही है। दुष्यंत चौटाला का मैं लगातार देख रहा था, उचाना पे मैं लगातार नज़र रख रहा था, जिसके अंदर दुष्यंत चौटाला पाँचवें छठे पाँचवें छठे स्थान पर चल रहे हैं। बड़ी बात यह है कि अभय सिंह चौटाला पीछे चल रहे हैं। मैंने आपको अपने रुझानों में बताया भी था, अभय सिंह चौटाला पीछे चल रहे हैं ऐलनाबाद के अंदर और उनके बेटे रानिया में अर्जुन चौटाला आगे चल रहे हैं। इस विधानसभा चुनाव के जो परिणाम दिख रहे हैं, गब्बर अनिल विज जो दावा कर रहे थे मुख्यमंत्री बनने का, अभी थोड़ी देर पहले मैं देख रहा था टीवी स्क्रीन पर उनका एक रेंग रहा था कि अगर मुझे मुख्यमंत्री बनाएंगे तो स्वीकार है।
जिंदगी का साथ निभाता चला गया, हर फिक्र को धुएं में उड़ाता चला गया। गब्बर सिंह का मैं गाना भी सुन रहा था, अभी ये गुनगुना रहे थे, लेकिन जनता ने उनको पीछे किया हुआ है। तो ये तम, जो हरियाणा का जो चुनाव का परिणाम आ रहा है, अगर मैं इसे कहूं कि लोकतंत्र की सुंदरता है, अगर हम इसे कहें कि यही लोकतंत्र के असली रंग हैं, आप देखें तो हरियाणा के अंदर कांग्रेसी दमादम थे कल तक। इधर भूपेंद्र सिंह हुड्डा अपने तमाम समर्थकों साथियों के साथ बैठकें कर रहे थे, इधर कुमारी सैलजा जा करके सालासर में आशीर्वाद ले रही थी गाय की पूंछ का, और इधर रणदीप सिंह सुरजेवाला बाबा केदार की नगरी में थे। ये ठीक है कि चुनाव आदित्य सुरजेवाला जो रणदीप सुरजेवाला के बेटे हैं वो आगे चल रहे हैं, ये ठीक है कि चुनाव के अंदर भूपेंद्र सिंह हुड्डा बहुत आगे चल रहे हैं, लेकिन जो सरकार बनाने की कवायद थी, और एक आपको ध्यान होगा नायब सिंह सैनी ने कहा था कि करिश्मा होगा और कांग्रेस के लोग कहेंगे कि पेटियां ईवीएम बदल दी गई, खेल हुआ। अभी गिनती जारी है, अभी गिनती जारी है, तीन बजे तक फाइनल होगा कि हरियाणा किसका। बारह बज चुके हैं, तीन बजे तक तय होगा कि हरियाणा किसका। नज़र रखे रहेंगे। जरूर था कि आपको ब्रेक बताएं कि हरियाणा का हालात क्या है, तो अगर आप माने तो जो अभी तक के हालात चल रहे हैं उसके हिसाब से भारतीय जनता पार्टी अड़तालीस उनचास सीटों के साथ और कांग्रेस पैंतीस छत्तीस सीटों के साथ। हरियाणा के अंदर भारतीय जनता पार्टी अगर जो ताज़ा रुझान है यही रिजल्ट में आएंगे तो फिर हरियाणा के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सरकार और कांग्रेस एक बार फिर विपक्ष में। कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर बताएं कि मतगणना का ट्रेंड क्या यही रहेगा या इसमें बदलाव होंगे। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।